प्रणाम हाई को शमुद्दीन मैं तो अध्राव सब के बिन वेलकाउं डेह रहे हैं सत्या बेरी चैनल और मैं हूँ आपको दोस्त सत्या आपको अगया अगया इस फिचर के बारे में जो हाली में रिद्ट हुए है भी पहले तैकर दिया था और स्वेटर का लोकेशन और स्वेटर का पार्ट वन ही भी इनोंने टैकर दिया है जैसल इस पिचर के मैं आपको देखने को मिलेगा, जैसल हमारे हिरो जय वीकी कॉशल, जो इस शिपिंग मैनेजर की तरह होते हैं, जो शिप का पुरी जानकरिया रखते हैं, और शिप में पुरा ख्याल रखते हैं, तो उन्हें बता चलता है, कि एसा एक शिप है, जो मुंब हो चुके होते हैं, उसी साथमे में हो रहते हैं, और उसी साथमे में रहते हुए अपना काम भी करते हैं, जाकि इस शिप में सब का मौयना करते हैं, तो उन्हें तरह तरह के एक्समें होने को मिलता है, एक जैसल एक शिप में बूत है, और क्यों, किस तरह क्या है, यही कहान और इस पिचर में आपको देखने को मिलेगा जो हमेशा की तरह है एक इंडियन मुवी की तरह है कि हमेशा बूद का भी चाहिए तो बूद बंगला और जो शुवात के इसको एक बैक्राउंड कहानी एक होता है और फिर आखरी में ले जाके इसे ख Schalar करता है और फिर किसी मंदिर पर याap salary की दोबारा या तो फिर चर्च के फादर के दोबारा इसी तरह होता है और इसी तरह ऑपिचर का The End हो जाता है में इस पिचर में एक़े लेगा आपो के सकते दिविकीह के सकते हैं अज़ा आपको पुरानी कहानी की तरह हमेशा की तरह है इंडियन फिल्म अंडेस्ट्री में पिचर जीता नीकाल आथ और इस तरह नीकाला गया है बस आप time pass के लिए जा सकते हैं बस इस picture में तो बस time pass के लिए कुछ देखने लाइक थो है रह नहीं नहीं नजाने इस picture दर्मा प्रोडक्शन बैनर अगर आपके मेरे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शायर कीजिए और सस्क्राइब जोरू कीजिए और आप भी पिचा दिखेगा आपके राहे हम मुझे जोरू पताईएगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक लाइके अपना ख्या बड़े बजोरू का सम्मान कीजिएगा जय हिंद बंदे मात्रव